हाँ जी स्टूडेंट, कैसे हैं आप? अब बात करेंगे हम holding company की। सर होल्डिंग और सब्सिडरी कंपनी क्या होता है? अभी तो बहुत सारा प्राइवेट लिमिटेड ये सब सुना था। मान लो एक है एक्स वाई जेड लिमिटेड, एक कंपनी है। देखो मैं सारी चीजें जो पढ़ाऊँगा अभी आपको मैं क्लियर कर दूँ, ये bcom के अकॉर्डिंग मैं करवा रहा हूँ, बाकी अदर जो सी ए सी एस वाले हेल्प ले सकते हैं, लेकिन वहाँ थोड़ा डिटेलिंग में और हो जाता है। तो मैं कभी भी बच्चों को मिसगाइड नहीं करता, ये कर लो, ये यहाँ भी है, यहाँ भी है, पता चले उनके, क्योंकि आपका हर एक चीज़ इंपॉर्टेंट है। तो मैं bcom के अंदर जितना करना है इनफ टू सफिशिएंट होगा, ठीक है ना। सीए वाले बच्चे अंडरस्टैंडिंग अगर मेरी लगता है कि भाई मैं सही से और इजी समझा रहा हूँ तो समझ सकते हैं। मैं तो बिल्कुल बेसिक लैंग्वेज से सम, सम, कोशिश करता हूँ कि अकाउंट से रिलेट करके बता दूँ बस। चलिए अब इस कंपनी ने क्या करा, इस कंपनी ने एक है पी क्यू आर और ये कंपनी बड़ी कंपनी है, ये बिग कंपनी है, एक बड़ी कंपनी है, ठीक है। और पी क्यू आर एक स्मॉल कंपनी है, छोटी कंपनी है एक। दोनों का काम एक ही जैसा है, इसका काम भी है इंटरनेट प्रोवाइड करना और इसका काम भी है इंटरनेट प्रोवाइड करना। ऐसे सिचुएशन में बड़ी कंपनी क्या करती है, अक्सर इस कंपनी को खरीद लेती है। अब इस कंपनी को खरीदने के दो तरीके हैं। हम अपना कॉम्पिटिटर खत्म करना चाहते हैं तो या तो मैं पूरी कंपनी खरीद लूँ या फिर इतने इस कंपनी को इतना हिस्सा खरीदूं जिससे कि मेरे अकॉर्डिंग अब ये कंपनी चलेगा और मेरे हिसाब से चलेगा। तो अगर आप इस कंपनी को खरीदना चाहते हो तो एक ऑप्शन आपके पास है, इसके हंड्रेड परसेंट पार्ट खरीद लो, या फिर आप फिफ्टी परसेंट से ज्यादा इसका पार्ट खरीद लो। तो अगर आपने ऐसा किया कि इस कंपनी के दोनों में से कोई भी आपने काम कर लिया इस कंपनी के साथ, तो आप एक और बड़ी कंपनी बन जाओगे और आपका नाम जो होगा ना अकाउंट्स लॉ के अंदर आपको बोला जाएगा holding company. क्या बोला जाएगा? Holding company. और सर ये वाली जो कंपनी है ना, दूसरी कंपनी, ये वाली कंपनी आपकी ही कंपनी बन चुकी है, तो इसको बोलेंगे सब्सिडरी कंपनी।
सब्सिडरी कंपनी, ठीक है। तो एक है सर holding company और एक क्या है सर? सब्सिडरी कंपनी। तो holding company कौन होता है? वो कंपनी जो किसी कंपनी का पूरा शेयर या 50% से जितना ज्यादा शेयर अगर खरीद लिया तो वो कौन बन जाएगी? होल्डिंग। और दूसरी कंपनी क्या मानी जाएगी? सब्सिडरी माना जाएगी। अच्छा सर, मान लेते हैं कि एक और कंपनी आ गया है, मान लो एबीसी लिमिटेड। अब मुझे जवाब देना, अब पीक्यूआर लिमिटेड इससे बड़ी कंपनी थी, पीक्यूआर लिमिटेड ने इसके शेयर खरीद लिए, मान लेते हैं कि 55%। तो अल्टीमेटली ये क्या बन जाएगी, इन दोनों के रिलेशन की बात करें तो ये बन जाएगी holding company और ये क्या बन जाएगी फिर से सब्सिडरी कंपनी। तो यहाँ पे अगर आप देखो तो ये तो इसके भी होल्ड कर रहा है, तो इस कंपनी के अब दो दो सब्सिडरी कंपनी हो जाएगी, इस कंपनी के दो दो सब्सिडरी कंपनी हो जाएगी। कौन कौन सी? पी क्यू आर लिमिटेड और एक ए बी सी लिमिटेड। यानी सिंपल सी बात है, holding company से आगे जितनी भी कंपनी होगी वो सब्सिडरी कंपनी होगी। इन दोनों का बीच का भी होल्डिंग सब्सिडरी का रिलेशन है, लेकिन ये बड़ी कंपनी मानी गई तो इस हिसाब से ये होल्डिंग और सब्सिडरी होगा। सर ऐसे कितना चलता रहेगा? गवर्नमेंट ने सिर्फ टू लेयर अलाउड किया है। इसके बाद भी अगर कोई कंपनी हो ना, गवर्नमेंट ने बोला ज्यादा ऐसा नहीं कर सकते अपने अंदर, क्योंकि ये तो मालिक बनता जाएगा बनता जाएगा। गवर्नमेंट ने कहा मान लो एक और कंपनी है, that is आप मान लेते हैं टी लिमिटेड, और टी लिमिटेड का शेयर इसने खरीद लिया, या टी लिमिटेड का मान लो इसने खरीद लिया, तो इसके पहले से कितनी सब्सिडरी हो गई? एक और दो, और अगर इसके भी शेयर खरीद लेगा तो तीन सब्सिडरी हो जाता है ऐसे। तो गवर्नमेंट ने कहा कोई भी कंपनी कभी भी खरीद लो, मर्जी है, लेकिन आपकी सब्सिडरी के काउंटिंग में सिर्फ इन दो को लेंगे, इस कंपनी को आपकी सब्सिडरी नहीं मानी जाएगी। गवर्नमेंट ने अमेंडमेंट किया था 2017 के अंदर, रूल 2017 में, कि आज के बाद से अब हम अपने नीचे सिर्फ दो कंपनी को खरीद सकते हैं। क्योंकि ऐसा करने के पीछे रीजन था कि आप ना कंपनी के कुछ शेयर्स लेके कंपनी को बर्बाद कर देते हो। जैसे कि मान लेते हैं जियो कंपनी, जियो बहुत बड़ी कंपनी है, तो जियो ने देखो छोटी-छोटी कंपनी के साथ क्या किया। जैसे मान लो आपका एयरसेल था, टाटा, टाटा तो खैर बड़ी कंपनी अपनी मर्जी से, एयरसेल था और भी बहुत सारी टेलीकम्युनिकेशन कंपनी थे, वीडियोकॉन, उन सबको क्या करा, बंद कर दिया। यूनिनॉर, ये सब क्या हो गए, बंद हो गए सर।
क्या रीजन था? इनके स्टेक्स खरीदते गए और इनको कंपटीशन से बाहर करते गए। क्योंकि मेनली पर्पस क्या होगा, अगर ये रिलायंस है और ये इंटरनेट प्रोवाइड कर रहा है तो इसके शेयर्स ले लो और इसकी सर्विस को खराब कर दो, क्योंकि इसका डिसीजन इसी में रहेगा। सर्विस खराब करते ही इस कंपनी का नामो निशान मिट जाएगा, इसके सारे कस्टमर अल्टीमेटली यहाँ पे आ जाएंगे। तो ये कुछ कंपनी के अंदर एक पॉलिटिक्स होता है जो कि चलता रहता है। तो लॉ ने इसी को देखते हुए बोला आपके कितने लेयर कंपनी हो सकते हैं, सिर्फ दो, यानी holding company कौन होगा, जो सामने वाली कंपनी के 51% से ज्यादा का शेयर करेगा holding company. और हमारे कितने सब्सिडरी कंपनी हो सकते हैं एक holding company के, सिर्फ दो। लेकिन यहां एक्सेप्शन भी दिया इन्होंने, कहा अगर आप किसी भी कंपनी के 100% शेयर खरीद लोगे ना तो कितनी मर्जी लंबी चेन कर लो, फर्क नहीं पड़ता। अगर आप इसके 100% खरीद लेते हो ना तो ये आपकी ही कंपनी मानी जाएगी और वो भी सब्सिडरी मानी जाएगी। यानी इक्यावन परसेंट, इक्यावन परसेंट नहीं, 100% खरीदोगे तो आप चेन बनाते जाओ। जब पूरा आपने खरीद लिया, पूरे पैसे दे दिए तो सामने वाली कंपनी को बर्बाद कर रहे हो तो आपका ही नुकसान है। हाँ, 51% खरीद के 49% लोगों को बर्बाद कर रहे हो तो वो दिक्कत वाली बात है। दूसरा कहा गया कि अगर फॉरेन में कोई कंपनी है जहां पे ये लॉ एग्जिस्ट नहीं करता तो वहां पे सब्सिडरी होगी बहुत सारी। और मान लेते हैं, ध्यान देना, जैसे एक ए लिमिटेड है इंडिया में और एक यूएसए लिमिटेड है फॉरेन में है, और इसकी बहुत सारी कंपनी है, ए बी है, सी है, डी है, ई है, और ये सारी कंपनी इसके अंदर होल्ड कर रही है। तो यानी ये तो holding company हो गई। अब इसने इसका होल्ड कर लिया तो ये भी holding company हो गई, तो ये holding company हो गई, ये सब्सिडरी, और इसके जितने भी सब्सिडरी है सारे इसी के सब्सिडरी माने जाएंगे। तो ऐसे सिचुएशन में अलाउड है अगर कोई फॉरेन कंपनी जहां पे ये लॉ एग्जिस्ट नहीं करता तो हो जाएगा। तीसरा, कुछ बैंकिंग कंपनी को, फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन को, कुछ और कंपनी को इंडिया में रिलैक्सेशन दिया गया कि आप ऐसे चेन बना सकते हैं, नॉर्मल कंपनी ऐसा नहीं कर सकती। तो होल्डिंग और सब्सिडरी का पहले रिलेशन समझिए क्या होता है सर। holding company वो होता है जो सामने वाली कंपनी के शेयर्स को खरीद लेता है। holding company बनने के दो तरीके हैं, एक तो शेयर्स खरीद लोगे और दूसरा तरीका पता है क्या है, मान लेते हैं पी क्यू आर लिमिटेड नई कंपनी है, ठीक है, और एक एक्स वाई जेड लिमिटेड, ये नई कंपनी बोल रहा हूं मैं, नई कंपनी है। इस ये कंपनी एकदम न्यू आ रही है और ये कंपनी ओल्ड है, तो एक्सपीरियंस किस पे होगा बताओ? इस कंपनी के जाहिर सी बात है इस कंपनी के पास ढेर सारा एक्सपीरियंस होगा। इस कंपनी को कुछ पता ही नहीं है भाई साहब, इसके सारे डायरेक्टर वगैरह जो भी है सब इस कंपनी ने कंट्रोल से अपॉइंटमेंट किया है, यानी इस कंपनी के सारे डायरेक्टर, मैनेजर, चेयरमैन सब कौन अपॉइंट कर रहा है सर? ये कर रहा है। इसके शेयर्स नहीं ले तब भी ये holding company माना जाएगा और ये सब्सिडरी दो तरीके से बन सकता है holding subsidiary. Number one share खरीद लो या उसके सारे मेजर की मेन जो पर्सन होते हैं तो उनको अपॉइंटमेंट कर दो डायरेक्टर वगैरह को।
जैसे मैं इंडिया की बात करूं, जब इंडिया आज़ाद हुआ था तो मैंने देखो ज़्यादा हिस्ट्री की नॉलेज है नहीं, लेकिन उस टाइम पे सुना था कि कहते हैं कि, कि जो जब इंडिया आज़ाद हुआ तो जो, अ, इंडिया पे राज कर रहे थे तो उन-, उन्होंने कुछ दिन रह के बताया था कि देश को कैसे चलाया जाता है, तो सारी चीज़ें फॉर्म उन्होंने ही किया था। तो एक तरीके से वही कहानी हो गई कि एक बड़ी कंपनी, एक्सपीरियंस कंपनी, छोटी कंपनी को सजेशन देगी, उनके डायरेक्टर वगैरह अपॉइंट करेगी, तो वो भी होल्डिंग मानी जाएगी, ठीक है ना। तो ये था पूरा कहानी होल्डिंग और सब्सिडरी का। चलिए देख लेते हैं हम holding company. Holding company, holding and subsidiary company. Number one, if it control majority composition of board of director, अगर आपने उसके बोर्ड ऑफ डायरेक्टर का बड़ा हिस्सा ऑफ अनदर कंपनी का कंट्रोल कर रखा है, the composition of other company board of director shall be deemed to be controlled if it can. अगर मैंने तुम्हारे डायरेक्टर को अपॉइंट किया तो जाहिर सी बात है वो सारी मेरी बात सुनेंगे क्योंकि मैंने अपॉइंट किया है। इट्स डायरेक्शन अपॉइंट रिमूव आपका remove the holder of all majority director. अगर ये कंडीशन पूरा करते हो कि वहां मेजोरिटी करते हो तब भी आप holding company माने जाओगे। कहता है इफ एक्साइज और कंट्रोल उसके ऊपर अधिकार मोर देन वन हाफ, यानी सर पचास पचास वन हाफ का मतलब आधा, फिफ्टी परसेंट से ज्यादा अगर आपने शेयर होल्ड किया, आपके पास वोटिंग राइट आ जाए, क्या आ जाए सर उसका वोटिंग पावर आ जाए पचास परसेंट से ज्यादा, तब भी आपको कौन सी कंपनी बोली जाएगी, holding company बोली जाएगी। अ कंपनी में sale deemed to be holding company, उसके आगे की जितनी भी सब्सिडरी कंपनी होगी ऑटोमेटिकली वो उसकी सब्सिडरी और मेजोरिटी की होल्डिंग मानी जाएगी। ओके सर। रिस्ट्रिक्शन लेयर, कितने लेयर हैं पूछा जाता है, लेयर कितने हैं सर, ये अमेंडमेंट है तो आ सकता है। दो हज़ार सत्रह में रिस्ट्रिक्शन लेयर लगाए गए थे, कितने लेयर लगाए गए थे, two. In case of company acquire company incorporation outside India, कहा गया यहां पे restriction layer rule, no company shall have more than two layer, दो कंपनी से ज्यादा नहीं हो सकता, लेकिन एक्सेप्शन है। पहला एक्सेप्शन, अगर आउटसाइड इंडिया में फॉरेन में जो यूएसए वाला एग्जांपल लिया तो दो लेयर हो सकता था। दूसरा, computing the number of under आप हंड्रेड परसेंट होनली, मतलब पूरा शेयर अगर उसका होल्ड करते हो, कंसिस्ट करते हो, तब भी माना जाएगा। सर क्या एक्सेप्शन है? एक्सेप्शन ये है इसके कि ये प्रोविजन अप्लाई नहीं होगा किस पे, बैंकिंग कंपनी के ऊपर, और सर किसके ऊपर? और इंश्योरेंस कंपनी के ऊपर और गवर्नमेंट कंपनी के ऊपर और नॉन बैंकिंग फाइनेंशियल कंपनी के ऊपर, इनके ऊपर ये वाला कॉन्सेप्ट अप्लाई नहीं होगा। क्यों नहीं होगा सर? मैंने कहा था आपका स्टेचुरी कंपनी, इनके ना अपने अलग लॉ चलते हैं, आरबीआई के रूल वगैरह चलते हैं, तो उसके अकॉर्डिंग उसको रखा नहीं गया यहाँ पे, ठीक है ना। तो ये था हमारा क्या होल्डिंग और सब्सिडरी का एक पार्ट छोटा सा जो कि हमने कंप्लीट कर लिया। मैं देखो सारी चीजें समझा रहा हूं आपको, पढ़ना है और लिख लिख के पढ़ना है, नोट्स मैं सारा प्रोवाइड कर दूंगा आपको, टेन ईयर से भी पढ़ सकते हैं। क्वेश्चंस पूछा जरूर जाता है होल्डिंग सब्सिडरी में से। चलिए एक लास्ट क्वेश्चन है आपका, स्मॉल कंपनी क्या होता है वो देखते हैं। स्मॉल कंपनी, स्मॉल कंपनी का मतलब होता तो प्राइवेट लिमिटेड ही है, लेकिन उस कंपनी को ना एक पर्टिकुलर कैपिटल के बेसिस पे स्मॉल या बड़ी कंपनी कह देते हैं। देख लेते हैं, सिंपल सी बात है। सबसे पहली बात, उस कंपनी का कैपिटल ना चार करोड़ से अगर ऊपर नहीं है और उस कंपनी का सेल्स अगर चालीस करोड़ रुपए से ऊपर नहीं है तो उसको स्मॉल कंपनी कहते हैं। सर स्मॉल कंपनी के क्या फायदे हैं? बड़े सारे फायदे हैं स्मॉल कंपनी के। क्या-क्या फायदे हो सकते हैं उसको प्रिविलेजेस भी हम देख लेंगे अभी, कि उनको कुछ बैलेंस शीट नहीं बनाना पड़ता, उनको आ, कुछ और भी बहुत सारे इनको जैसे बेनिफिट्स मिल जाते हैं, बैलेंस शीट हो गया या रिटर्न फाइल नहीं करना या सीए नहीं रखना, बड़ी सारी बेनिफिट। तो कहता है the company act 2013 provide the small company. Sir small company होता है, सेक्शन दो पिचासी में इसकी डिफाइन किया गया है। Small company other public company, small company as a company other than public company whose, मतलब पब्लिक कंपनी से थोड़ा अलग, प्राइवेट कंपनी भी मान लो। पेड अप कैपिटल उसका कितना होना चाहिए सर? चार करोड़ होना चाहिए। उसका सेल्स टर्नओवर कितना होना चाहिए सर? चालीस करोड़ होना चाहिए। However small company can not be, कुछ ऐसे हैं जो कि स्मॉल कंपनी नहीं बन सकते, जैसे होल्डिंग और सब्सिडरी का अगर रिलेशन है तो स्मॉल कंपनी नहीं बन सकता, अभी जो किया था। अगर सेक्शन एट की कंपनी यानी एनपीओ सुना है ना, एनपीओ, अगर कोई एनपीओ बनाना चाहता है अपने ऑर्गेनाइजेशन को, एनजीओ की बात कर ले, एनपीओ की बात कर ले, वो भी नहीं बन सकता। कोई गवर्नमेंट कंपनी भी नहीं बन सकता। इसके एग्जेम्पशन क्या-क्या है, मतलब इसके क्या-क्या बेनिफिट्स मिलेंगे। Financial statement of the company not include, मतलब पूरी डिटेल में cash flow, notes to accounts या फिर स्टेटमेंट, बहुत सारी चीजें बनाने की आवश्यकता नहीं होती। Signing of annual report in case of small company, आपका साइनिंग होगा जो एनुअल रिपोर्ट पे small company annual return shall be file director and company secretary when is no cash flow company is to director. मतलब कि जो साइन करते हैं हम कंपनी में normally, signing of annual return in case of small company, मतलब जो एनुअल रिटर्न होगा स्मॉल कंपनी का होगा। The annual return shall be filed by director भी फाइल कर सकता है एंड कंपनी सेक्रेटरी तो सभी का कर ही सकता है। When there is no cash flow Company secretary by two director, जब कैश फ्लो नहीं है तो दोनों मिलके फाइल कर सकते हैं, इसके लिए और स्पेशली कोई रिक्वायरमेंट नहीं है। फ्रीक्वेंटली बोर्ड मीटिंग करने की आवश्यकता नहीं है कि बार बार करें, सिर्फ एक बार एक ही बोर्ड मीटिंग करेंगे तो काम बन जाएगा। In case of small company sufficient of at least one meeting, और बाकी जो लिमिटेड कंपनी है प्राइवेट लिमिटेड उसको बार बार करना पड़ता है। Small company exemption from requirement from the mandatory rotation of auditor. क्या होता है कि रोटेशन भी पढ़ेंगे हम ऑडिटर में कि एक ऑडिटर आया तो उसको हम पांच साल टेन्योर के लिए रखते हैं, उसके बाद हम दूसरा ऑडिटर चेंज करना पड़ता है। इसमें ऐसा नहीं है एक ऑडिटर आ गया उसी से काम कर, करवाते रहो। ऑडिटर के क्या फायदे नुकसान है वो आपको बाद में पता चल जाएगा कि ऑडिटर आता है तो उसमें दिक्कत होती है काफी कि बहुत सारी चीजें बतानी पड़ती है। स्मॉल कंपनी नॉट रिक्वायर्ड आपको केएमपी यानी रेम्यूनरेशन जो डायरेक्टर का होगा उसका जरूरी नहीं है कि कितना होना चाहिए, पहले से डिसाइडेड नहीं होगा। और auditor of small company required report adequately of the internal financial control auditor report. और जो auditor of small company are not required to report करे adequacy of the internal control. Her company का अपना ना आईसीएस होता है, इंटरनल कंट्रोल सिस्टम होता है, उसके ऊपर कोई ऑडिट करने की आवश्यकता नहीं होती। तो ये था हमारा स्मॉल कंपनी। तो जो kind of company था उसका काफी हद तक हमने पार्ट कवर कर लिया। अभी हमें डोरमेंट कंपनी देखना है, स्मॉल कंपनी, डोरमेंट कंपनी के साथ और भी बहुत सारी कंपनी देखनी है, जैसे वन परसेंट कंपनी देखना है, चार पांच, फिर ये चैप्टर भी हमारा क्या हो जाएगा, फिनिश्ड हो जाएगा। तो हम आगे करेंगे कंटिन्यू इसको।